Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो हम यहाँ कंटिन्यू कर रहे थे हमारी ancient history की सीरीज का चैप्टर नंबर 23, जिसका नाम है formation of new states and rural expansion in the peninsula. तो आइए शुरू करने से पहले चैनल subscribe जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो आइए बात करते हैं, यहाँ पे बताएँगे आपको state of the Deccan and South India के बारे में। तो देखिए मामला क्या हुआ कि जो नॉर्दर्न महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र का जो नॉर्थ का हिस्सा है और विदर्भा है ना, तो जो सतवाहना थे इनको सक्सीड करा गया था वाकाटाका के द्वारा। वाकाटाका किंग सुना है ना, तो वाकाटाकास के द्वारा। वाकाटाका कौन थे? एक लोकल पावर थी जो कि ब्राह्मण्स थे खुद में ही, ठीक है, ये ब्राह्मण्स हुआ करते थे। चंद्रगुप्त टू की बात बताऊँ तो चंद्रगुप्त टू ने जो है अपनी बेटी की शादी है ना, मैरिड his daughter Prabhavati है ना, उनका, उनकी लड़की का नाम प्रभावती था, उनकी शादी एक वाकाटाका रॉयल फैमिली में की थी। और इससे क्या हुआ था, इनको काफी सपोर्ट मिला था और इस सपोर्ट से उन्होंने गुजरात पे विजय पाई थी और उसके आसपास का जो एरिया था वेस्टर्न इंडिया का, उस पर भी काफी जीत पाई थी। अब देखिए वाकाटाका पावर के बाद आए आपके चालुक्य ऑफ बदामी, ठीक है, जिन्होंने 757 एडी तक रूल करा। After when they were over ना, देखिए इसके बाद फिर आए आपके कुछ फिड्यूटरीज आपके राष्ट्रकूटास के, है ना, राष्ट्रकूटास के बाद आ गए थे, ठीक है, और राष्ट्रकूटास ने इनको उठा के बाहर फेंक दिया था। तो ऐसा कुछ रहा। ये सारे पॉइंट ना upsc पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, तो प्लीज कहानी की तरह समझते चलिएगा, कोई आलतू फालतू टाइम वेस्टिंग चीज यहाँ पे नहीं है। उसके बाद चालुक्यास ने ये बात क्लेम करी कि देखिए डिसेंडेंट है, है ना, ये या तो फिर ब्राह्मण से नीचे आए हैं, ठीक है, या फिर जो है ये मनु या फिर आप कह सकते हो मून के डिसेंडेंट हैं। They seem to have been a local Kannadis people, माना जाता है कि लोकल ये कन्नड़ लोग थे, लोकल कन्नड़ीज पीपल थे, जो कि जो है वो चेंज हुए हैं रूलिंग वर्ल्ड में ब्राह्मणिकल इन्फ्लुएंस के अंदर, ठीक है, ये ब्राह्मण्स ब्राह्मण्स को तो क्या कहेंगे, ये बाद में रूलिंग, अ, क्लास के अंदर आ गए, है ना, ये पहले लोकल वहां के कन्नड़ीज पीपल हुआ करते थे। अब चालुक्यास ने देखिए अपना किंगडम जो है वो सिक्स सेंचुरी में वेस्टर्न डेक्कन में स्टैब्लिश करा, है ना, डेक्कन के वेस्ट पार्ट में अपना किंगडम उन्होंने स्टैब्लिश करा। उन्होंने कैपिटल रखी वतापी, जो आज बदामी में है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ बीजापुर के अंदर। अब देखिए इक्ष्वाकुस है ना, ये एक लोकल ट्राइब थी, है ना, इक्ष्वाकुस एक लोकल ट्राइब थी सतवाहना पीरियड में, एंड ये सुपरसीड करी गई पल्लवास के द्वारा, ठीक है। इसके बाद क्या आया भैया, इसके ऊपर पल्लवास आ गए। जो पल्लवा होता है ना, पल्लवा का मतलब होता है क्रीपर। क्रीपर समझते हैं, जो जमीन में ऐसे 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 क्रीप जो है वो, अ, रेंगने वाला क्रीपर। और संस्कृत वर्जन ये तमिल वर्ड तोंदय का है।
पलवास जो है ये लोकल ट्राइब मैंने आपको बताया, इन्होंने अपनी अथॉरिटी तोदी सॉरी तोरी दायनादू या फिर लैंड ऑफ क्रीपर्स में इन्होंने अपने आप को खुद को स्टैब्लिश करा, है ना। क्रीपर्स खुद को कहते हैं तो भाई लैंड ऑफ क्रीपर्स हो गया। और तोरी दायनादू जो टर्म यहाँ पे है ना पल्लवा, ये रॉबर का सिनोनिम है, है ना। ये जो है ये, अ, भावार्थ जो है वो, अ, मतलब पर्यायवाची, सॉरी भावार्थ मैंने बोला, पर्यायवाची जो है वो रॉबर का पर्यायवाची है ना, सिनोनिम है। और ये इन्होंने सेटअप करी अपनी कैपिटल कांची में। कहाँ पे करी? कांची में करी, है ना। बहुत सारे छोटे छोटे टर्म हैं, यही टर्म ancient history में पूछे जाते हैं, जो एक एक टर्म ही पूछे जाते हैं। ancient history में कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं आता, टर्म्स पूछे जाते हैं और यही टर्म आपको याद करने के लिए काफी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। तो देखिए पल्लवास जो है थोड़ा इनका लड़ाई झगड़ा कुछ कन्फ्लिक्ट चलता था कदम्बास के साथ में, है ना। इन्होंने जो है कदम्बास कहाँ पे, अ, जो है रूल कर रहे थे, ये रूल कर रहे थे नॉर्दर्न कर्नाटका में, है ना, नदर्न कर्नाटका में थे ये। और पल्लवास का इनसे थोड़ा झगड़ा वगड़ा टाइप का था। कदम्बा किंगडम जो है इसको किसने फाउंड करा था? इसको फाउंड करा गया था मयूर सरमन के द्वारा, मयूर सरमन के द्वारा। और ये बात कही जाती है कि इसने कुछ 18 अश्वमेध यज्ञ कराए थे। अश्वमेध यज्ञ जाते हैं हॉर्स होता है, है ना, हॉर्स को ये लोग फिर जो है छोड़ते हैं और जहाँ जहाँ हॉर्स जाता रहता है वहाँ वहाँ से जो है वो, अ, विजय पाते रहते हैं, मतलब वहाँ वहाँ से विक्ट्री हो जाती है किंग की, वो सारी जगहें जो है वो किंग के हाथ में आ जाती हैं। और अगर कहीं भी मान लीजिए हॉर्स को रोक लिया गया तो उस किंगडम के साथ में लड़ाई होगी उस किंग की, है ना। अब देखिए कदम्बाज ने स्टैब्लिश करी अपनी कैपिटल वैजयंती पे, या फिर आप कह सकते हो बनाबसी भी इनको कहते थे, और ये पड़ता है नॉर्थ कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट में, अ, नॉर्थ कनारा डिस्ट्रिक्ट में कर्नाटका की, है ना। तो कदम्बाज ने अपनी कैपिटल यहाँ पे वैजयंती या फिर आप कह सकते हो बनावसी में, अ, स्टैब्लिश करके रखी हुई थी। अब देखिए गंगास, ये काफी इंपॉर्टेंट कंटेम्प्रेरी है पल्ला, पल्लवास के, मतलब पल्लवास के साथ ही ये भी थे, अ, गंगास, और इन्होंने अपना जो है वो सेटअप करा अपना रूल, अ, साउदर्न कर्नाटका में करीब फोर्थ सेंचुरी के आसपास। और वेस्टर्न गैंजेस जो है ये ट्रिब्यूटरीज थे आपके पल्लवास के। इनके जो अर्लीस्ट, अ, कैपिटल है ये आपकी कोलार में, कोलार जानते हैं काफी फेमस गोल्ड माइन है कोलार में, है ना। तो कोलार में इनकी अर्लीस्ट कैपिटल देखने को मिली और माना जाता है कि इसी गोल्ड जो यहाँ से इतना मिल गया, इस गोल्ड ने इनको काफी, इस सोने ने इनको काफी मदद कर दी। अब देखिए वेस्टर्न गैंजेस जो है, ये वेस्टर्न जो गंगास थे ये, अ, लैंड ग्रांट्स देते थे जैन्स वगैरह को, और कदम्बाज जो थे ये ग्रांट देते थे जैन्स को, बट साथ ही साथ ये ब्राह्मण्स को भी फेवर करा करते थे। करीब 18 तरह की इम्यूनिटीज दी गई थी ब्राह्मण्स को, मतलब इन सारी चीजों से जो है वो ब्राह्मण्स को, अ, परमिशन नहीं दी जाएगी, है ना। In the Pallava grant of fourteen century, Pallava ने इनको जो है ब्राह्मण्स को कुछ 18 तरह की इम्यूनिटीज प्रोवाइड कर रखी थी।
अब देखिए सारी जो डायनेस्टीज हैं ये सारी ही डायनेस्टी वैदिक सेक्रीफाइसेस को परफॉर्म करती थी, है ना। मतलब यह है एनिमल किलिंग है ना, कि भगवान को जो है वो भेंट दे रहे हैं, उस तरह की चीज़ें वैदिक सेक्रीफाइसेस थे, सारी डायनेस्टीज उनको परफॉर्म करती थी। उसके बाद देखिए जो कलाभ्रास है, है ना, are called the evil rulers, इनको ईविल रूलर्स कहा जाता था, समझ रहे हैं। और जिन्होंने कई सारे लोगों, कई सारे किंग्स को, कई सारे राजाओं को जो है वो अपनी गद्दियों से हटाया है और अपना होल्ड एस्टैब्लिश करा था तमिल की जमीन पर, तमिल लैंड पर, है, and put an end to Brahmadeya rites. और इन्होंने ही वो जो है जो ब्रह्मदेया राइट्स थे कि मतलब ब्राह्मण्स को लैंड दी जा रही है, है ना, कई सारे आ, मात्रा में जो ब्राह्मण्स को लैंड दी जा रही है, है ना, तो इन्होंने इस पे रोक लगाई थी। इन्होंने कहा कि भैया देखो ब्रह्मदेया राइट्स हम बंद कर रहे हैं, और उन्होंने कई सारे विलेजेस में इसको बंद भी कर दिया। और उन्होंने बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज को पैटर्नाइज काफी ज्यादा करा, है ना, कि मतलब बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज होनी चाहिए। अब देखिए कन्फ्लिक्ट क्या रहा पल्लवास और चालुक्यास के बीच में, है ना, तो मतलब पल्लवास और चालुक्यास के बीच में क्या कन्फ्लिक्ट था। देखिए जो पहले इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं इतने लंबे कन्फ्लिक्ट में, ये चालुक्य किंग पुलकेशिन टू के टाइम पे हुए थे, 609 से 642 एडी के बीच की बात है ना, 609 टू 642। ये जाने जाते हैं हमें अपनी इनकी एक यूलॉजी के माध्यम से, जो कि मतलब इनके द्वारा, इनके बारे में इनके लिए लिखा गया था, है ना। तो लिखा किसने था, इनके कोल्ड पोएट थे रवि कृति, है ना, तो आ, उन्होंने लिखा था। और इनकी इसी यूलॉजी से हम कुछ चीज़ें जान सकते हैं इनके बारे में। और ये कहाँ लिखा गया है, ये एहोल इंस्क्रिप्शन में लिखा गया है, तो हमें इनके बारे में कुछ पता चलता है उस आ, इस यूलॉजी की इनके माध्यम से। तो इनका जो कॉन्फ्लिक्ट था ये पल्लवास के साथ था, बट पल्लवास जो है इन्होंने शांति जो है बना ली थी। किस तरीके से बना ली थी कि भैया जो है इनका जो नॉर्थ प्रोविंस था, है ना, पल्लवास का जो नॉर्थ प्रोविंस था, नॉर्थ वाला हिस्सा था, वो उन्होंने उठा के पुलकेशिन टू को दे दिया था और अपनी जो है वो लड़ाई झगड़ा यहाँ पे खत्म कर दिया था। अब देखिए पल्लवा किंग नरसिम्ह वर्मन जो कि एडी 630 से लेके 668 तक के लिए रहे, इन्होंने चालुक्य की कैपिटल वतापी को ऑक्यूपाई कर लिया 642 एडी में, है ना। और when Pulakeshin two killed in the fight against the Pallavas, ठीक है। अब उस इन्होंने क्या करा, पहले तो चलो ये बड़े भारी पड़ रहे थे, अब इन्होंने क्या कर दिया कि पुलकेशिन टू को ही जो है वो मार दिया, ठीक है। उसके टेम्पल्स की बात करते हैं तो वैदिक सेक्रीफाइसेस के साथ साथ जो ब्रह्मा विष्णु महेश हैं, मतलब ब्रह्मा विष्णु और शिव जी की जो है ये भी पूजा होने लग गई, काफी पॉपुलर होने लग गई थी। और अलवार सेंट्स है ना, जो कि काफी ज्यादा डिवोटीज थे विष्णु के, विष्णु को काफी, विष्णु भगवान को काफी मानते थे, इन्होंने जो है विष्णु भगवान की जो वर्शिप है, है ना, जो पूजा पाठ है, इसको काफी बढ़ावा दिया, काफी पॉपुलराइज करा। और वही जगह नैयर्स की बात करें तो नैयर्स जो है वो पूजा करते थे शिव जी की, और इन्होंने काफी पॉपुलराइज करा शिव जी की पूजा को, मतलब शिव जी की पॉपुलैरिटी काफी बढ़ाई।
अब देखिए एक सेवन रथ टेम्पल्स है, सात रथों का एक मंदिर बना हुआ है जो कि महाबलीपुरम में है। आप जानते हैं महाबलीपुरम काफी फेमस है, ये पल्लवास के द्वारा बनाया गया था। इनको बनाया गया था सेवन सेंचुरी में नरसिम्ह वर्मन के द्वारा, जिन्होंने पोर्ट सिटी महाबलीपुरम या आप कहते हो जैसे ममल्लापुरम भी कहते हैं, ये इन्होंने ही फाउंड करी थी, है ना। अभी देखा था इंडिया चाइना जब यहाँ पे आए थे जिनपिंग, तो वहीं पे ही जो है मीटिंग वगैरह हुई थी। अब सिटी जो है काफ़ी फेमस है शोर टेम्पल्स के लिए, और जो चालुक्य हैं उन्होंने जो है टेम्पल्स बनाए कुछ पत्तदकल में भी, और जो सबसे ज़्यादा फेमस है ये आपका पपानथा टेम्पल है और विरूपाक्ष टेम्पल है। ये दोनों टेम्पल काफ़ी फेमस हैं। उसमें से जो पपानाथ टेम्पल है, है ना, इसमें कुछ लो और छोटे से मतलब स्टंटेड छोटे छोटे टावर्स हैं, इनको कंस्ट्रक्ट करा है नॉर्दर्न स्टाइल में। और वही जगह मैं अगर बात करूं विरूपाक्ष टेम्पल के बारे में, तो इनको सदर्न स्टाइल में, है ना, साउथ के स्टाइल में बनाया गया है। और ये कुछ चालीस, कुछ फोर्टी मीटर्स का है अपनी लेंथ में, और इसमें कुछ शिखर मतलब एक स्टोरी टावर भी है, है ना, टावर टाइप का बना हुआ है। टेम्पल वॉल जो है वो सीन है, वहां पे रामायण के सीन इस टेम्पल वॉल्स में लिखे हुए हैं। अब हम डिमांड्स ऑन द पीजेंट्री के बारे में कुछ बताएं, क्या था डिमांड पीजेंट्री से। तो देखो पीजेंट्स मतलब फार्मर्स वगैरह यहाँ पे टैक्सेस वगैरह देते थे, जिससे कई सारे एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस को पूरा कर दिया जाता था, है ना। राज वगैरह जो भी हो रहा है, राजपाट के खर्चे इसी से ही निकलते थे। किंग काफी जो है प्यार से रहता था, है ना, इन द फॉर्म ऑफ मतलब किंग जो है डिमांड कर सकता था कि भैया देखो हमको तुम सीरियल्स दो, है ना, मतलब अनाज वनाज दे दो, या तुम हमको क्या कहते हैं सोना दे दो, गोल्ड दे दो, है ना, और जो है मतलब ऐसी सारी चीजें, है ना। ये भी था कि मतलब he is also entitled to force labour और विष्टि, है ना, फोर्स लेबर को विष्टि कहते हैं, याद रखिएगा। तो ये भी था कि भैया यहाँ इनको किंग को ये भी मिल सकता है। अब अगर रूरल एक्सपेंशन की बात करते हैं तो देखिए एक नया मेथड यहाँ पे इस एम्पायर में एक नया मेथड इंट्रोड्यूस हुआ, क्योंकि एक बढ़िया एग्रीकल्चर इकोनॉमी की ज़रूरत थी, है ना, और ताकि यहाँ पे बढ़िया एग्रीकल्चर इकोनॉमी होगी तो जितना अच्छा एग्रीकल्चर होगा उतना ज़्यादा जो है वो पैसा ले सका जाएगा, आ, क्या कहते हैं आपका फार्मर्स से, है ना। तो यही वाला पीजेंट से, तो इसलिए एक बढ़िया एग्रीकल्चर इकोनॉमी की ज़रूरत थी ताकि फटाफट से बढ़िया एग्रीकल्चर हो जाए, और एग्रीकल्चर बढ़िया होगा तो फिर धन भी बढ़िया ले सकेंगे पीजेंट से। तो यहाँ पे ये कुछ तीन तरह के विलेजेस हैं इस पीरियड में साउथ इंडिया में। एक का नाम है उर, फिर आता है सभा और फिर आता है नागरम। तो अगर हम उर की बात करें तो उर एक तरीके का विलेज होता है जिसमें पीजेंट क्लास रहते हैं, है ना, जो उनकी जो है लैंड समझ लीजिए एक, एक लैंड है, कई सारे लोगों की ये कॉमन लैंड है, है ना। और विलेज का जो हेड होता है इसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो टैक्सेस वगैरह को कलेक्ट करेगा, है ना, और ये आपको मेनली जो है वो तमिलनाडु में देखने को इस समय मिलेगा। फिर हम सभा की अगर बात करें तो सभा जो एक तरीके का विलेज होता है जिसमें आपका ब्रह्म ब्रह्मदेया विलेजेस होते हैं। ब्रह्मदेया विलेजेस मतलब वो सारे जो ब्राह्मण्स को दिए गए हैं, और अग्रहारा विलेजेस जो ब्राह्मण्स के पास सारी लैंड का यहाँ पे जो है वो राइट होता है, वो एंजॉय करते हैं इसको। उसके बाद तीसरा क्या था विलेज, ये था नागर टाइप ऑफ विलेज। इसमें आपका क्या होता है, इसमें आपका जो है, इसमें आपका विलेजर्स होते हैं जो कि रहते हैं वहां पे, है ना, जो कि जो जो हैं जो डोमिनेटेड है by the combination of traders and merchants, है ना। ये तरीके के विलेजर्स हैं, इसमें आपका विलेजर्स होते हैं, सेटल्ड होते हैं, यहाँ पे विलेजर्स रहते हैं, which were dominated by the combination of traders and the merchant. मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो ट्रेडर्स हैं, है ना, मर्चेंट्स हैं, है ना, इन ये सब जो है नगर को डोमिनेट करते हैं। उसके बाद चालुक्य एरियाज के जो रूरल अफेयर्स हैं, जो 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 उस गांव के जो आ, काम धंधा होता था चालुक्य एरियाज के, है ना, इसको मैनेज करा जाता था विलेज के एल्डर्स के द्वारा, मतलब विलेज के बड़े बूढ़ों के द्वारा, जिन्हें महाजन बोला जाता था। उसके बाद देखिए सोशल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो देखिए जो प्रीस्ट थे, मतलब जो पंडित वगैरह हुआ करते थे, वो मेनली जो है वो ब्राह्मण्स थे, है ना। हालांकि जैन्स वगैरह और कुछ बुद्धिस्ट वगैरह को भी लैंड ग्रांट लैंड ग्रांट दिए जाते थे, मतलब लैंड को, जमीन को इनको भी ग्रांट में दिया जाता था। अच्छा, प्रिंसेस के नीचे कौन आता था? सीधा सीधा राजा महाराजा प्रिंसेस के नीचे सीधा आते थे प्रीस्ट, है ना। उसके बाद आते थे पीजेंट्री, है ना, जो कई सारे नंबर ऑफ पीजेंट, मतलब पीजेंट्री तो जानते हैं आप, कई सारी कास्ट में डिवाइडेड थी, ज्यादातर जो थे वो शूद्राज हुआ करते थे इन ब्राह्मणिकल सिस्टम के अंदर। ये यहाँ पे राजा की मतलब किंग की ड्यूटी थी कि वो शांति का माहौल बनवाए, रिस्टोर करे प्रीस्ट को। तो इस वजह से जो टाइटल आपका धर्म महाराजा है, है ना, महाराजा का धर्म है यहाँ पे ना, तो धर्म महाराजा है, ये जो टाइटल है ये कई सारे राजाओं के द्वारा अडॉप्ट करा गया है, जैसे कि आपका वकाटका, पल्लवा, कदम्बा, वेस्टर्न गंगा किंग्स वगैरह। अब देखिए जो रियल फाउंडर है पल्लवा पावर के, उनका नाम है सिंहवर्मन। क्या नाम था उनका? सिंहवर्मन, तो भूलिएगा नहीं। तो ये लेसन हमने यहाँ कंप्लीट करा। अगर आपको अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। FACEBOOK पे आपको वीडियो मिलेगा, लाइक करके पेज sirf IAS का देख सकते हैं। बाकी आपको TWITTER, INSTAGRAM, TELEGRAM पे सारी आईडीज मिल जाएंगी, आराम से देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा लिंक है, कुछ भी ज्वाइन करना चाहें कर सकते हैं। अपना प्यारा व्यू मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़िए, और अगर आप मेरी मेंबरशिप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन को प्रेस करके उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपकी आपकी मर्जी है, आप वहाँ पे पर्क्स देख लीजिए। Thank you so much for discussion. Have a wonderful day ahead. Take care.